Brought to you by Sensodent K.
अभी लेके आए सेंसोडेंट के। टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन।
मैंने गृह मंत्री अमित शाह का इंटरव्यू नहीं किया, मैं फिर कह रहा हूं, एक ऐसा नेता, हाँ रोजमर्रा का है, और ऐसा नेता जिससे आप हर सवाल पूछ सकते हैं ऑफ रिकॉर्ड में, बात कर सकते हैं कि ये है या नहीं है, खुलकर जवाब देना और कहना कि ये गलत है ये सही है।
पर उनसे आपका बहुत रोजमर्रा का मिलना तो है ही। तो आपने कभी उनसे पूछा कि उनके और योगी आदित्यनाथ के बीच अदावत की जो खबरें चलती हैं, जिसको Arvind Kejriwal के बयान के बाद और हवा मिली, उसमें क्या सत्य है?
हाँ नहीं, उन्होंने ये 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 2022 के अंदर मैंने उनसे पूछा था ऑफ रिकॉर्ड में, उन्होंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, लोग सिर्फ बात करते हैं, हमारे बीच में ऐसी कोई चीज़ नहीं, हम हर रोज बैठते हैं।
हम्म।
और उन्होंने ये कहा कि आज भी आप लोगों से पहले मैं उनके साथ बैठा था, बातचीत की थी, हमने क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए।
हम्म, नहीं बड़े
उन्होंने
पर क्या ये सही है हिमांशु जी की इस कैंपेन के पहले दो हफ्तों में पहले दो हफ्तों में योगी आदित्यनाथ को उस तरह से अग्रेसिवली बीजेपी ने प्रोजेक्ट नहीं किया।
नहीं, ऐसा नहीं मुझे
ये यूपी में बहुत चर्चा थी इसकी, यानी या, यानी आप देखिए पोस्टर्स पर पोस्टर्स पर उनका छोटा चेहरा था, बड़ा नहीं था।
प्रोजेक्ट नहीं किया एज इन की रैलियों में।
जिस तरह से होना, क्योंकि देखिए मैं जहां यूपी में गया लोकप्रियता योगी जी की बहुत है, लेकिन पहले दो तीन हफ्तों में ऐसी चर्चा थी कि योगी जी को एक तरह से उस लेवल तक प्रोजेक्ट, और इसीलिए वो केवल सुबह सुबह एएनआई को बाइट देते थे खुलेआम तक।
एक सेकेंड राजदीप, एक सेकेंड, अभी तक इंटरव्यू नहीं दिया उन्होंने।
जी
राजदीप, राजदीप बात वो नहीं है।
वही मैं पूछ रहा हूं,
नहीं, एक तो दिया है ना रजत शर्मा को।
हाँ मतलब वैसा उनका,
नहीं नहीं फैक्चुअली करेक्ट है
एक नहीं नहीं
हाँ मतलब वैसे वो बहुत ज्यादा इंटरव्यूज, हाँ हमारे यहाँ भी मंजीत नेगी को 10 मिनट का एक उन्होंने वैसे, हाँ, लेकिन मेरा ये कहना वो उस तरीके से नहीं है, लेकिन उनके भाषण, उनकी जो अटैक है, जो उनका डिमांड है, वो
हाँ, लेकिन जो अमूमन होता था, बल्कि हमने भी कह रखा है। हाँ हाँ, मंजीत नेगी को आज तक में दे रखा है।
श्योर
एक चीज बताता है कि भारतीय जनता पार्टी में एक ऐसे नेता अब आ रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बाद जो क्राउड खींच सकते हैं, जिनको लोग पसंद करते हैं सुनना।
हम्म अच्छा, आप नरेंद्र मोदी के इंटरव्यू का बताइए,
मैं मैं मैंने नरेंद्र मोदी जी का इंटरव्यू किया और कॉन्फिडेंट आदमी, कोई चीज नहीं, आए और कहा कि और ये पटना के इको पार्क में हुआ।
कहाँ पे हुआ था इंटरव्यू? ओके,
आ, मुझसे पहले आ, दो इंटरव्यू और हुए, वो आए, उन्होंने कहा कि क्या है, मैंने कहा सर बस ठीक है तो चलें। मैंने कहा कहाँ, तो बोले चलिए करिए इंटरव्यू शुरू कीजिए। तो मैंने कहा ठीक है सर। तो बहुत कॉन्फिडेंट आदमी, ऐसा मैंने 2019 में भी उनसे बातचीत की है, 14 में भी की है, लेकिन 14 के पहले भी आ, मिलता रहा।
चौदह के पहले भी मिलते रहे होंगे आप?
और एक 2009 नहीं मैं
चौदह के पहले तो खैर राजदीप भी मिलते रहे थे।
लेकिन can I ask a question on Narendra Modi?
Let him let him let him let him share the
अच्छा कंप्लीट, आप complete.
करिए। हाँ हाँ,
एक्सपीरियंस फर्स्ट।
मैंने उनसे बेरोजगारी पे सवाल पूछा, उन्होंने उसका क्लियर जवाब दिया। मैंने कहा कि आप महंगाई पे नहीं बोलते, उन्होंने जवाब दिया राजदीप।
हम्म।
मैंने देखा।
जी जी।
अगर महंगाई, और मैंने आ, उनसे हिंदू मुसलमान नहीं पूछा क्योंकि वो सब हो रहा है, लोग पूछ रहे हैं, रिजर्वेशन पे पूछा। मैंने पूछा कि राहुल गांधी कह रहे हैं कि आप 400 आ, सीटों पे नहीं आ रहे, आप इस बार प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, ये भी पूछा है।
हम्म हम्म।
तमाम चीजों के पूछ के, क्योंकि व्यस्तता होती है, आपको एक टाइम फ्रेम होता है, पंद्रह मिनट थे, मैंने बीस मिनट का इंटरव्यू किया।
कि कितने क्वेश्चन पैक कर सकते हैं?
अब आप
I will come to you, I will come to you chief, wait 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 wait. हाँ हाँ, आप अपना अनुभव बताइए जी।
तो वो जो उनका कॉन्फिडेंस लेवल है ना 400 का, वो झलकता है। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि वो 400 ही जीत रहे हैं या नहीं जीत रहे, ये कोई भी नेता, ये मैं पिछले शो में भी कहा था मैंने, कुलदीप थे, कोई भी पार्टी का नेता ये बीच में नहीं कह सकता कि हम चुनाव हार रहे हैं, या वो टारगेट इसलिए सेट करते हैं कि उनके कार्यकर्ताओं का उत्साह जो है वो बना रहे।
वो तो जनता तय करेगी जी। जी बिल्कुल। हम्म।
मैंने अमित शाह से एक बार पूछा कि सर आप तो 200 पार की बात कर रहे थे अब की बार बंगाल में, तो उन्होंने कहा तो क्या अगर नहीं करते तो क्या होता ही है यह उन्होंने कहा कि यह होता है कि आप कार्यकर्ताओं का मॉरल बूस्ट करते हैं, उत्साह आता है उसको कि हम हैं।
सत्तर अस्सी भी आते हैं। Clarion call.